तो गाइज आज हम आपको बताएंगे fake whatsapp यूएस के नंबर पे fake whatsapp बनाना आपको सिखाएंगे यूनाइटेड स्टेट के नंबर पे। जैसा कि आप मेरा whatsapp देख रहे हैं कि यूनाइटेड यूएस के नंबर से बना हुआ नंबर है। आप किसी को इस नंबर से एसएमएस करेंगे तो वो भी चौंक जाएगा क्योंकि ये दूसरे कंट्री का नंबर है। तो किस तरीके से करना है मैं पूरा इस वीडियो में एक्सप्लेन कर दूंगा, एक एक आप इजी तरीके से बना सकते हैं। और यूएस का नंबर बनाने के बाद बहुत सारे लोगों का नंबर नहीं दिखता, जो कॉन्टैक्ट नंबर है उसका भी मैं ट्रिक बता देता हूँ क्यों नहीं दिखता है। जैसे कि मेरा यूएस नंबर है, बहुत सारे नंबर देखें इनवाइट करके आ रहा है, उनको कैसे इसमें शो कराना है, सिंपल सा तरीका है। उस कॉन्टैक्ट को डिलीट कर दो जो नंबर है, आप नंबर याद रखो, डिलीट करके फिर से जाके न्यू कॉन्टैक्ट ये एप्लीकेशन whatsapp खोल के यहाँ पे सेव करोगे तो वो नंबर भी शो होने लगेगा, ठीक है। और बहुत लोग बोलते हैं कि जब भी हम चैट करते हैं तो नंबर ब्लॉक हो जाता है, मतलब कि ये जो नंबर है बैन हो जाता है। तो मैं अभी लाइव करके आपको दिखा रहा हूँ। पहले देखिए मैं उसी नंबर से यूनाइटेड यूएस के नंबर से मैसेज कर रहा हूँ अपने दूसरे नंबर पे। तो यहाँ पे मैं टाइप कर लिया हाय हेलो भाई कैसे हो, चलो लिख लिया मैं, अभी सेंड करता हूँ। पहले मैं आपको एग्जांपल करके दिखा रहा हूँ, फिर कैसे क्रिएट करना अभी बता दे रहा हूँ। तो ह-, मैंने मैसेज किया, मेरे दूसरे whatsapp पे ओपन करता हूँ, देखिए यहाँ पे मुझे सबसे ऊपर ही आ गया। देखिए किस नंबर से आया है, यूएस के नंबर से मुझे whatsapp नंबर जो रिसीव हुआ। तो ये देखिए यूएस के नंबर से आया। अब मैं रिप्लाई भी कर देता हूँ, चलिए यहाँ पे लिख देता हूँ, आ, मस्त मस्त भाई, कुछ भी जो भी मन में आया लिख दो। ये देखिए मैंने सेंड कर दिया, जो कि नंबर अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है, ये देखिए, ठीक। तो आइए अभी बताते हैं कि किस तरीके से आपको बनाना है यूएस के नंबर पे whatsapp. तो यार चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को फटाफट हमें सब्सक्राइब कर लेना, ऐसे जेन्युइन और ख़तरनाक ट्रिक आपको एवरी टाइम हमेशा मिलता रहेगा। तो दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, ना कोई वीपीएन की ज़रूरत है, ना कुछ भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक एप्लीकेशन की ज़रूरत है। अब वीडियो देख के भाग मत जाना प्ले स्टोर में और सर्च करने लगे, क्योंकि मिलेगा नहीं। मैं अभी वीडियो में ही बताऊंगी एप्लीकेशन कहाँ मिलेगा, ठीक है, तो इसलिए बने रहिए। ऐप का नाम है सेकंड फ़ोन नंबर। अब ये देख के आप बहुत सारे क्लोन मत डाउनलोड कर लेना, प्ले स्टोर पे जाके मिलेगा नहीं। लोगो देख लो आप, मैं लोगो आपको साइड में दिखा दे रहा हूँ। इस लोगो का आपका जो ए पी के है कहाँ मिलेगा, मैं लास्ट में, मतलब कि वीडियो के बीच में ही बताऊंगा या लास्ट में बताऊंगा, लेकिन वीडियो आप पूरा देखिए। तो इस ऐप को मैंने इंस्ट-, डाउनलोड कर, कर लिया था फ़ोन में, मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया। तो इसको ओपन करते हैं, फिर आपको सेटअप करके दिखाते हैं। इसमें ज़्यादा कोई तामझाम नहीं करना है, ठीक है। एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है। जैसे इंस्टॉल करेंगे ओपन कर लेंगे, ओपन करेंगे तो कुछ नेक्स्ट नेक्स्ट करने के लिए आएगा, जैसे कि हर एप्लीकेशन में आते हैं। तो नेक्स्ट करेंगे तो देखिए यहाँ पे लिख के आएगा second phone number interface. Same ही है जैसे एक पहले मैं एक वीडियो बनाया था टेक्स्ट प्लस का, सेम उसी तरीके से इसका इंटरफेस है, लेकिन इसमें सेटअप कुछ अलग तरीके से है। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिखेगा साइन अप करने के लिए। तो सबसे ऊपर वाले गूगल पे टाइप कर देंगे तो गूगल पे टाइप करते ही आपके फ़ोन में जितने मेल आईडी होंगे सब दिखेंगे। तो मेरे फ़ोन में तो भैया बहुत मेल आईडी है, तो आपके फ़ोन में एक दो जो भी मेल आईडी होगा किसी एक ईमेल आईडी पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो मैं चलिए एक मेल आईडी पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे इस फ़ोन के नेक्स्ट पेज पे। यहाँ पे देखेंगे मुझे दो ऑप्शन दिख रहा है, मैसेज कॉल, मैसेज कॉल। तो ना तो मुझे मैसेज अभी आया है ना कॉल आया है, क्योंकि मैंने अभी कुछ किया ही नहीं है। तो आ जाएंगे ऊपर की तरफ थ्री डॉट दिख रहा होगा आपको, थ्री लाइन्स, उस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक आपको अल्टरनेट जनरेट करके नंबर दे देगा। ये अपने तरफ से जनरेट कर देते हैं कि यूएस का ही नंबर देता है, दूसरे कंट्री का नहीं देता है, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से नंबर जो plus one three one zero series, यहाँ पे कुछ सेलेक्ट करने का ऑप्शन है, तो वो जो नंबर दे देंगे वो बैन हो गया, दूसरा ईमेल आईडी सेलेक्ट करके आपको लेना है। तो इस नंबर को कॉपी करना है, जैसे ही क्लिक करेंगे नंबर पे लॉन्ग प्रेस तो कॉपी हो जाएगा। तो आ जाना है अपने whatsapp में, जहाँ पे आपको क्रिएट करना है। तो किसी एक आप whatsapp को आप क्लोन बना लेना है या तो डाउनलोड कर लेना, बहुत सारे तरीके आपको पता ही है ऐप whatsapp का। तो चलिए हम whatsapp को खोज लेते हैं। बाबा किधर गया मेरा whatsapp, इधर है। तो ये whatsapp को ओपन किया मैंने, तो यहाँ पे मैं, हाँ, इसको मैं नंबर को यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा जो नंबर मैंने वहाँ से लिया, ठीक है। अभी इंडिया सेलेक्ट है तो मैं इसको यूनाइटेड स्टेट कर लूँगा क्योंकि प्लस वन यूएस का नंबर है। तो जैसे ही नेक्स्ट करूँगा तो ये अभी हमारा रिडायरेक्ट कर, मतलब कि ये एक ओटीपी भेजता है, जैसे भेजता है अदर नंबर का। तो ये पूछ रहा है कि this number is correct, yes, तो मैंने क्लिक कर दिया। तो ये O T P six digit का ओ टी पी हमको उसी ऐप में मिलेगा, ठीक है, जहाँ जिस एप्लीकेशन को मैंने अभी डाउनलोड किया था सेकेंड फ़ोन नंबर। तो आ जाते हैं उस एप्लीकेशन पे और वहाँ से देखते हैं ओ टी पी मुझे रिसीव हुआ कि नहीं। तो ये रहा, ये मेरा whatsapp, हाँ ये एप्लीकेशन है मेरा सेकंड फ़ोन नंबर। इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करेंगे, देखिए इसमें रिसीव, ये देखिए हमको सबसे ऊपर ही बहुत सारे आपको मैसेज आ जाएंगे क्योंकि एक्टिव welcome करके आता है कि आपका नंबर जो है एक्टिवेट हो गया। तो ये सबसे ऊपर ही तो आया मुझे 812 जो ओटीपी मुझे रिसीव हुआ है, मैं यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ eight one two six seven zero जो मुझे वहाँ पे ओ टी पी रिसीव हुआ। तो जैसे देखिए सेटअप कर लिया आप whatsapp. अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि जो नंबर वहाँ से मैंने लिया था सेम नंबर से मेरा whatsapp जो है देखिए चालू हो गया, three one zero nine five three three seven double one, ठीक है, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था।
तो गाइज आइए बताते हैं ऐप को कहाँ से इंस्टॉल करना है। तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया, उस लिंक को कॉपी कर लेना और आप किसी भी ब्राउजर में इसको पेस्ट करके जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट डायरेक्ट आप डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, बस उस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना। और इंस्टॉल के समय जिसके फ़ोन में वर्जन ना सपोर्ट करे तो प्लीज़ मत उसको इंस्टॉल करना, ठीक है। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।